अस्सलाम वालेकुम, welcome to sweet and salt. आज आपके लिए chocolate icecream की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है। आप bazar jesi टेस्टी, क्रीमी और एकदम Professional ice cream घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। एक कप दूध लिया है मैंने, आधा कप इसमें चीनी इस्तेमाल होगी और एक चौथाई कप इसमें पाउडर मिल्क जाएगा। तीन टेबल स्पून इसमें मैं कोको पाउडर शामिल करूँगी, एक टेबल स्पून इसमें जाएगा कॉर्नफ्लावर और यहाँ चालीस ग्राम मेरे पास डार्क चॉकलेट है, कुकिंग चॉकलेट, ये मैं इसमें यूज़ करूँगी। अच्छा, चॉकलेट इसमें टोटली ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, अगर नहीं पसंद करते ज़्यादा चॉकलेटी तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक सॉस पैन लिया है और इसमें सारी चीज़ों को मैंने डाल लिया है। इसको एक बार अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इसको चूल्हे पर रखने से पहले आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्प ना बने। अगर आपने डायरेक्टली चूल्हे पर रखकर इसको मिक्स किया तो क्या होगा कि इसमें ना गुठलियाँ बन जाएंगी। तो अब मैंने इसे मिक्स कर लिया और इसे मैं चूल्हे पर रख रही हूँ। बिल्कुल मीडियम टू लो हीट पर हम इसे रखेंगे और मुसलसल आपने जो है वो विस्क या चम्मच जो भी यूज़ कर रहे हैं आप उसे चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना बने। अब आप देख सकते हैं कि इसमें ये बबल्स आने लग गए हैं। यहाँ मुझे तकरीबन तीन से चार मिनट हो गए हैं इसे कुक करते हुए और आप देख सकते हैं कि ये गाढ़ा हो रहा है। बस जब इस स्टेज पर आ जाए और अच्छे तरीके से गाढ़ा हो जाए तो आपने चूल्हा बंद कर देना है और इसको थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेना है। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे एक बाउल में निकाल के अलग से रख लेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और इसमें एक कप ठंडी व्हिपिंग क्रीम मैं इसमें डाल दूँगी और इसको हम बीट कर लेंगे इतना कि इसमें स्टिफ पीक्स बनने लग जाएं। तो इसको तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे आपको मुसलसल बीट करते हुए। तो यहाँ पर मेरी क्रीम के बहुत अच्छे से स्टिफ पीक्स बनने लग गए हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ जो मैंने चॉकलेट सॉस बनाकर इसको ठंडा किया हुआ था ये अब इस इसमें हम शामिल कर लेंगे। अच्छा, ध्यान रखिएगा कि आपने चॉकलेट सॉस जो है वो गर्म इसमें ऐड नहीं करना, क्योंकि अगर गर्म हुआ ये थोड़ा सा भी तो आपकी क्रीम फट जाएगी। तो ये इसमें सारा डाल लेंगे और इसको इसके साथ अच्छे से बीट कर लेंगे एक बार, तकरीबन एक से दो मिनट के लिए। साइडों से मिक्स करके इसको बीच में करेंगे ताकि जो क्रीम साइड पर रह गई है और सही से बीट नहीं हुई तो वो इवन हो जाए बिल्कुल। तो अब मैं दोबारा से इसको एक बार बीट कर लूँगी। अच्छा, icecream बनाने के लिए ना आप जितना अच्छा क्रीम को बीट करेंगे आपकी icecream उतनी ही ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी बनेगी। और अब एक बार स्पैचुला की मदद से इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ मैं थोड़े से चॉकलेट चिप्स इसमें शामिल करूँगी और ये मेरे पास एक चौथाई कप डार्क चॉकलेट चिप्स हैं, थोड़े से मैं बचा लूँगी।
जो हम आखिर में इसकी डेकोरेशन के लिए यूज़ करेंगे और इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर एक एयर टाइट कंटेनर ले रही हूँ और इसके अंदर इस सारे क्रीम के मिक्सचर को हम डाल देंगे। अच्छा, जो भी जार आप इसके लिए यूज़ करें कोशिश करिएगा कि वो एयर टाइट हो, अगर नहीं तो आप उसके ऊपर क्लिंग फिल्म लगा के उसको अच्छे से रैप करिएगा ताकि icecream में किसी भी तरह की हवा नहीं जानी चाहिए। उसमें अगर एयर गई तो उसमें क्या होता है कि आपकी icecream जो है वो बर्फ़ बनने लग जाती है, उसमें आइस क्रिस्टल्स बनने लग जाते हैं। तो अब ये मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया है और जो चॉकलेट चिप्स थे वो इसके ऊपर थोड़े से और डाल दूँगी मैं। अब इसके बाद यहाँ मैंने एक फ़ॉइल की शीट ली है और इसको उसके ऊपर रख कर अच्छे तरीके से इसको बंद कर देंगे ताकि ये बिल्कुल एयर टाइट हो जाए और इसमें कोई भी आइस क्रिस्टल ना बने और ये बहुत ही मज़ेदार और क्रीमी सी icecream तैयार हो जाएगी। तो अब इसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। अच्छा, आप इसको अगर 24 घंटे के लिए फ्रीज़र में रखेंगे ना तो आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो मैंने इसको एक पूरे दिन के लिए फ्रीज़र में रखा था। अब इसको मैंने पूरे दिन के बाद फ्रीज़र से निकाला है और आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे तरीके से सेट हुई है और कितनी यमी लग रही है। अब यहाँ मैं आपको इसका एक स्कूप निकाल कर दिखाती हूँ। स्कूप निकालने के लिए मैंने गर्म पानी में स्कूपर को डिप किया है ताकि हमारी जो icecream है वो बड़ी आसानी से इससे निकल आएगी। तो आप देख सकते हैं कि कितना मज़ेदार से ये स्कूप निकला है और ये icecream बहुत ज़्यादा चॉकलेटी है, बहुत ज़्यादा क्रीमी बनी है। अच्छा, इसको एक्स्ट्रा चॉकलेटी बनाने के लिए ना मैंने इसके अंदर चॉकलेट यूज़ की थी। अगर आपको बहुत ज़्यादा चॉकलेटी फ्लेवर नहीं अच्छा लगता तो आप चॉकलेट को स्किप कर सकते हैं। तो आप मेरे खाने से अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि ये कितनी यमी बनी है। और आप भी जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी icecream कैसी बनी है। अगर आपको मेरी icecream की रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।